केंद्र सरकार गेहूँ के गिरते भंडार को भरने के लिए गेहूँ आयात करने की तैयारी में है। अनुमान से कम उत्पादन और बड़ी खपत के साथ ही सरकारी खरीद में देरी के चलते छह साल बाद गेहूँ आयात की स्थिति फिर से बन गई है। सरकार गेहूँ आयात पर लगने वाले 40 फीसदी import ड्यूटी को भी हटा सकती है, क्योंकि पिछले माह से आटा मिलर्स बढ़ती कीमतों को नियंत्रित करने और गेहूँ की जरूरत पूरी करने के लिए आयात की मांग कर रहे हैं। भारत छह साल के अंतराल के बाद गेहूँ का आयात शुरू करने के लिए तैयार है, ताकि घटते भंडार को फिर से भरा जा सके और तीन साल की निराशाजनक फसल उत्पादन के चलते कीमतों में आ रहे उछाल को रोका जा सके। मिली जानकारी के मुताबिक इस साल गेहूँ के आयात पर 40 फीसदी import ड्यूटी को समाप्त कर सकती है, जिससे निजी व्यापारियों और आटा मिलों के लिए शीर्ष निर्यातक रूस जैसे उत्पादकों से गेहूँ खरीद करने का रास्ता साफ हो जाएगा। Roller flour millers federation of India के अनुसार गेहूँ import ड्यूटी हटाने से आयात बढ़ेगा, जिससे खुले बाजार में भरपूर आपूर्ति करने में मदद मिलेगी। अनुमान जताया गया है कि सरकार फ्लोर मिलर्स की आयात संबंधी मांग को स्वीकार कर सकती है। रिपोर्ट में कहा गया है कि जून के बाद सरकार निजी ट्रेडर्स के लिए गेहूँ आयात शुल्क हटाने का फैसला सरकार ले सकती है, क्योंकि 4 जून को लोकसभा चुनाव के नतीजे आ जाएँगे और अगले कुछ दिनों सरकार का गठन भी हो जाएगा। ट्रेडर्स ने कहा कि अगर सरकार 40 फीसदी import ड्यूटी हटाती है तो वह तुरंत गेहूँ का आयात शुरू कर देंगे। कहा गया कि लगभग 30 से 50 लाख टन आयात पर्याप्त होना चाहिए। यह गेहूँ की मात्रा के लिए रूस सबसे उचित विक्रेता दिख रहा है। गेहूँ आयात जल्द शुरू होने से आगामी अक्टूबर माह में त्योहारी सीजन के दौरान भारी मांग को पूरा करने और कीमतों को नियंत्रित रखने में मदद मिलेगी। लगातार पाँच साल से कटाई के बाद तापमान में तेज वृद्धि ने 2022 और 2023 में भारत की गेहूँ की फसल उत्पादन को घटा दिया है। इसके चलते भारत को गेहूँ निर्यात पर रोक तक लगानी पड़ी है। इस साल की फसल भी 11.2 करोड़ टन के सरकारी अनुमान से 6 फीसदी कम उत्पादन होने की आशंका जताई है। गेहूँ की घरेलू कीमतें सरकार की ओर से तय न्यूनतम खरीद मूल्य यानी MSP दो हजार दो सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल से ऊपर रही हैं और बीते कुछ सप्ताह में तेजी से बढ़ना भी शुरू हो गई है। Bureau report, market times TV.